So hey everyone, welcome to Unacademy Aarogya. कैसे सभी लोग? तो I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, घर बैठे मस्त वे में आप लोग अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो आज का वीडियो काफी ज्यादा खास होने वाला है सभी के सभी स्टूडेंट्स के लिए, जितने भी स्टूडेंट्स अभी Term 1 को अपीयर करने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं क्या शॉर्ट नोट्स आप लोग के लिए ज्यादा बेनिफिशियल रहेंगे या फिर आप लोग के लिए डिस्क्रिप्टिव नोट्स ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं Term 1 के पर्सपेक्टिव से। सो वीडियो को एंड तक के जरूर देखना। साथ ही साथ मैं जो भी बेस्ट होगा इनमें से उनकी काफी अच्छे अच्छे टिप्स आप लोग को दूंगा, जिसके थ्रू आप लोग नोट्स को बना सकते हो जो आप लोग के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। सो वीडियो को एंड तक के जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरीके का मजेदार कंटेंट हम आप लोग के लिए हमेशा लाते रहते हैं। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे आप लोग को चाहिए उसके लिए आप लोग सजेस्ट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को एक बात करना चाहता हूं यार कि हमारा Term 1 एग्जामिनेशन बहुत करीब आ चुका है, ज्यादा दिन नहीं बचे हुए हमारे पास। तो इस टाइम पे हमें किसी भी टाइप के डिस्क्रिप्टिव नोट्स बनाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और कहीं ना कहीं यार डिस्क्रिप्टिव नोट्स बनाने के चक्कर में हम लोग एक किस्म से दूसरी बुक को ही पूरी तरीके से कॉपी कर लेते हैं। मैं यही कह सकता हूं कि आप अपनी बुक को प्रिंट आउट करवा सकते हो अपने नोट्स के थ्रू, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इतने लेंदी हो जाते हैं कि वो आप लोग के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतने ज्यादा बेनिफिशियल नहीं रहते। क्यों? क्योंकि उसको पढ़ते पढ़ते आप लोग का बहुत ज्यादा प्रीशियस टाइम निकल सकता है। तो हमें क्या करना है, हमें अभी के टाइम पे Term 1 के पर्सपेक्टिव से लेंदी नोट्स को थोड़ा सा दूर रखना है और हमें यहाँ पे शॉर्ट नोट्स को ज्यादा प्रेफरेंस देना है, क्योंकि शॉर्ट नोट्स आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जो Term 1 के पर्सपेक्टिव से रहेंगे। वैसे भी Term 1 यार पूरी तरीके से कॉन्सेप्चुअल बेस्ड है, तो मैक्सिमम चीजें आप लोग की कॉन्सेप्ट के ऊपर पूछी जाने वाली है। अब वो चाहे आप लोग के सिंपल एमसीक्यूज के फॉर्म में पूछे, केस स्टडी के क्वेश्चंस के फॉर्म में पूछे या असर्शन रीजनिंग के, अगर आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड है तो आप लोग अच्छे से कर सकते हो और अच्छे मार्क्स ला सकते हो। तो इस टाइम के लिए कम टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग ज्यादा से ज्यादा रिवीजन करना है आप लोग को कॉन्सेप्ट का, तो उस टाइम पे आप लोग को शॉर्ट नोट्स बनाना जरूरी है। ये कुछ वैसा ही है कि hard work versus smart work. तो हमें अभी यहाँ पे स्मार्ट वर्क करना है और शॉर्ट नोट्स को बनाना है। अब शॉर्ट नोट्स कैसे बना सकते हो, सभी के सभी लोगों ने यार अभी तक के मेरे हिसाब से सिलेबस आप लोग का कंप्लीट हो चुका होगा, नहीं हुआ होगा तो थोड़ा बहुत बचा होगा। तो आप लोग को क्या करना है, जिस भी एजुकेटर से आप लोग पढ़ रहे हो, चाहे ऑनलाइन पढ़ रहे हो ऑफलाइन पढ़ रहे हो, तो आप लोग को सिंपली करना क्या है, उनके नोट्स को आप लोग को रखना है, क्योंकि वो लेंदी नोट्स होंगे और उसमें से आप लोग को क्रॉप करना पड़ेगा और आप लोग को डिसाइड करना पड़ेगा कि किस पॉइंट को आप लोग को चूज करना है। अब आप में से काफी सारे लोग बोलेंगे कि यार भैया मार्केट में तो काफी सारे शॉर्ट नोट्स भी अवेलेबल है, तो क्या हम लोग उसको पढ़ सकते हैं? डेफिनेटली आप उसको प्रेफरेंस दे सकते हो या किसी दोस्त के शॉर्ट नोट्स को भी प्रेफरेंस दे सकते हो, लेकिन मेरा तो यही सजेशन है यार, जो आपके खुद के सेल्फ नोट्स होंगे वो वन ऑफ द बेस्ट होंगे। क्यों? क्योंकि आपने उसको खुद अपने तरीके से लिखे हो, आप खुद जानते हो कि किस वे में आप लोग उसको अंडरस्टैंड कर रहे हो। क्योंकि कई बार क्या करते हैं हम लोग शॉर्ट नोट्स में हम लोग ये चीजें करते हैं कि कुछ ऐसे सिंबल्स लगा देते हैं जो आपको समझ में आ सके कि अच्छा इसका मतलब ये होता है, या फिर एक बहुत बड़ा सेंटेंस था उसको आप लोगों ने दो लाइन के अंदर खत्म कर दिया, तो आप ही जानते हो कि उसको किस तरीके से कवर अप करे होंगे। तो मेरी तो ये रिक्वेस्ट है आप लोग शॉर्ट नोट्स बनाओ, ज्यादा बेनिफिशियल आप लोग के लिए रहेंगे। अब शॉर्ट नोट्स में भी आप लोग क्या क्या प्रेफरेंस दे सकते हो, तो एक चीज हमेशा याद रखिए, आप लोग हमेशा शॉर्ट नोट्स को पॉइंट वाइज बनाने की कोशिश किया करो। चाहे वो डेरिवेशन भी है तो डेरिवेशन को डायरेक्ट डायरेक्ट स्टेप लिख लो, या अगर आपका थ्योरेटिकल चैप्टर है तो उसमें आप लोग पॉइंट वाइज चीजों को कंप्लीट कर लो, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसी को आप लोग पढ़कर ये पूरा का पूरा टॉपिक को समझ सकते हो। इसी तरीके से यार अगर आपको ऐसा लगता है कि उन शॉर्ट नोट्स के अंदर भी कुछ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसको तो याद रखना ही है, तो उसके लिए आप लोग यार हाईलाइटर्स को यूज कर सकते हो, जिसके थ्रू आप लोग उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को और ज्यादा हाईलाइट कर सकते हो। और वैसे भी शॉर्ट नोट्स बना रहे हो तो यार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ही आप लोग एड ऑन कर रहे हो, बट आपको ऐसा लगता है कि इनमें से भी one of the most important है उसको आप लोग हाईलाइटर के थ्रू यूज कर सकते हो। इसी तरीके से जब भी आप लोग शॉर्ट नोट्स बनाते हो तो उस टाइम पे आप लोग हो सके तो यार ग्राफ्स बनाने की कोशिश कर लिया करो, या फिर आप लोग उसको टेबल के फॉर्म में बना सकते हो, या फिर एक ड्रॉइंग बना सकते हो जिसके थ्रू आप लोग पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को एक छोटे से उस विजुअल पोर्शन के थ्रू समझ सकते हो, तो वो बहुत बेनिफिशियल रहेंगे आप लोग के लिए। और नेक्स्ट स्टेप आप लोग के लिए ये रहेगी कि जब भी आप लोग शॉर्ट नोट्स बना रहे हो तो आप लोग अपनी लैंग्वेज में भी इसको यूज कर सकते हो, डेफिनेटली कर सकते हो, क्योंकि आपके खुद के नोट्स हैं, आपको किसी स्कूल के टीचर से या फिर किसी भी टीचर से आपको चेक नहीं करवाना है। ये आपके नोट्स हैं, ये एग्जाम टाइम के लिए नोट्स हैं, तो इसके लिए हमको क्विक रिवाइजिंग नोट्स की जरूरत पड़ रही है, तो आप अपने लैंग्वेज में बनाओ, अपने अकॉर्डिंग बनाने की कोशिश करो जो ज्यादा आप लोग के लिए बेनिफिशियल रहेंगे। इसी तरीके से यार जब भी आप लोग शॉर्ट नोट्स बना रहे हो तो एक छोटे से टिप ये है कि आप लोग हो सके तो यार साफ सुथरी हैंड राइटिंग में बनाने की कोशिश करें, क्योंकि एटलीस्ट वो आपको समझ में आनी चाहिए। कई बार क्या होता है हम लोग शॉर्ट नोट्स को इतना ज्यादा शॉर्ट करने की कोशिश कर देते हैं, हमको ऐसा लगता है कि एक ही चैप्टर को पूरे के पूरे एक पेज में हम लोग उतार देते हैं, लेकिन जब हम खुद पढ़ने बैठते हैं तो हमको नहीं समझ में आ पाता है। तो बेटर ये है कि अच्छी राइटिंग में लिखो, बाकी अपने अकॉर्डिंग आप लोग उसको प्रिसाइज कर सकते हो। अब नेक्स्ट चीज आप लोग के लिए निकल के आती है कि आप लोग को उन शॉर्ट नोट्स को एक बार एनालाइज भी करना बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार क्या होता है हम लोग शॉर्ट नोट्स में उन टॉपिक्स को इंक्लूड नहीं कर पाते जो हमको ऐसा लगता है कि शायद ये नहीं पूछेंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, जितने भी सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोग के टॉपिक है उन सबको कवर अप करना है, क्योंकि Term 1 का एग्जामिनेशन एक ऐसा एग्जामिनेशन है जो अभी तक के हुआ नहीं है, तो हमको खुद नहीं मालूम है कि कहाँ से कौन सी चीज पूछी जाने। और लास्ट में तो मैं यही कहना चाहता हूं कि अगर आप लोग Term 1 के पर्सपेक्टिव से शॉर्ट नोट्स बना रहे हो तो एक चीज को आप लोग को ये ध्यान रखना है कि आप लोग को एनसीईआरटी के थ्रू ही फॉलो अप करते हुए चलना है, क्योंकि Term 1 का एग्जामिनेशन फर्स्ट टाइम हो रहा है तो आप लोग के जो क्वेश्चंस है वो कहीं ना कहीं एनसीईआरटी से ज्यादा फॉलो अप रहेंगे, और हो सकता है जितने भी एमसीक्यूज बनाए जाए वो कहीं ना कहीं लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग दे दे। तो आप लोग हो सके तो यार एनसीईआरटी के पीछे जो समरी लिखी रहती है हर चैप्टर की उसको भी जरा एनालाइज कर लीजिएगा, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए होने वाली है। सो आई होप वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसी तरीके से आप लोग अपनी प्रिपरेशन के टाइम पे किसी भी टाइप पे आप लोग को छोटा मोटा डाउट आता है तो आप लोग अनअकैडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग डाउट्स को पूछ सकते हो आस्क अ डाउट फीचर के थ्रू। आस्क अ डाउट फीचर में एक अभी नया ऑफर आप लोग के लिए चल रहा है, अगर आप लोग 10 क्वेश्चंस पूछते हो आस्क अ डाउट में तो आप लोग को आधे महीने का सब्सक्रिप्शन, that means 15 days का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग को मिल जाएगा। तो ये लिमिटेड टाइम के लिए आप लोग को टाइम साइड में दिख रहा होगा कब से कब कौन सी डेट तक के, तो अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो तो जरूर इस ऑफर को अवेल करें और फ्री सब्सक्रिप्शन पा लीजिए। साथ ही साथ अनअकैडमी में आप लोग को फ्री क्लासेस प्रोवाइड कराई जा रही है Term 1 के पर्सपेक्टिव से। इसी के साथ साथ आप लोग अगर स्ट्रक्चरल वे में पढ़ना चाहते हो प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के थ्रू, तो उसमें भी आप लोग अपनी Term 1 Term 2 की प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए बताता हूं आप लोग को अनअकैडमी के बारे में,
जिसके थ्रू आप लोग अपनी अपकमिंग जर्नी को प्लान कर सकते हो। इसी तरीके से अनअकैडमी आप लोग को प्रोवाइड करता है एक बेहतरीन फीचर जिसका नाम है आस्क डाउट फीचर, जिसको यूज करके आप लोग अपने अनलिमिटेड डाउट्स को घर बैठे पूछ सकते हो।
जब भी आप लोग को एक होमवर्क करने के लिए असिस्टेंट की भी जरूरत है तो अनअकैडमी का ये आस्क डाउट फीचर आप लोग के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। यहाँ पे आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस के high quality solution Hindi as well as English दोनों में आप लोग को प्रोवाइड है। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ किस तरीके से आप लोग आस्क डाउट फीचर को यूज कर सकते हो। सिंपली आप लोग को अनअकैडमी के एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। वहां पे आप लोग को एक टैब दिखेगा आस्क अ डाउट, उसको क्लिक करने के बाद आप लोग को पूछेगा कि आप लोग को उस फोटो को क्लिक करना होगा जो भी आपका क्वेश्चन है। उस क्वेश्चन को आप लोग को सिंपली क्रॉप करना है और सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद आप लोग को सब्जेक्ट चूज करना है कि एक्चुअल में ये कौन से सब्जेक्ट का है, और तुरंत आप लोग को उसका एक्यूरेट आंसर मिल जाएगा। तो है ना कितना आसान। तो बिल्कुल आप लोग इसको यूज करें, घर बैठे आप लोग की प्रिपरेशन में टॉप नॉच बूस्ट लाए। इसी तरीके से अनअकैडमी में आप लोग ज्वाइन होके अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन के थ्रू आप लोग को वेरियस बेनिफिट्स मिल सकते हैं, जहां पे आप लोग को इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोग की घर बैठे प्रिपरेशन करवा रहे हैं। अनलिमिटेड एक्सेस होता है सारे के सारे कोर्सेस में, और आप लोग अपने कंफर्ट जोन में बैठ के अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं, पूरा का पूरा सिलेबस आप लोग का कंप्लीट करवा के दिया जाता है। मेंटरशिप और गाइडेंस प्रोवाइडेड होती है टॉप एजुकेटर के थ्रू। स्टडी मटेरियल आप लोग को पीडीएफ फॉर्म में मिलता है, प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं। इसके अलावा आप लोग को यहाँ पे बैचेस के कोर्सेज भी अवेलेबल है, जिसके थ्रू आप लोग अपने अपकमिंग जर्नी को प्लान कर सकते हो। तो ये रहे कुछ सब्सक्रिप्शन प्लान अनअकैडमी के। तो आप लोग अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग सब्सक्रिप्शन प्लान चूज कर सकते हो, और सिंपली आप लोग मेरा कोड आरोग्य ज़की यूज करके 10% ऑफ भी पा सकते हो अनअकैडमी प्लस में। इसी तरीके से अनअकैडमी आइकॉनिक में अगर आप लोग जाते हो तो यहाँ पे आप लोग को 360 डिग्री सपोर्ट सिस्टम मिलता है, जहां पे आप लोग को प्लस के बेनिफिट्स तो मिलेंगे, लेकिन उसके अलावा आप लोग को यहाँ पे एक पर्सनल मेंटर मिलेंगे जो आप लोग को वन ऑन वन गाइड करेंगे। लाइव डाउट सॉल्विंग सेशंस आप लोग को मिलेंगे, वीकली रिपोर्ट्स आप लोग को मिलेंगे कि कितने अच्छा आप लोग प्रोग्रेस कर रहे हो, और आप लोग के पेरेंट्स कनेक्टेड रह सकते हैं आप लोग के जो मेंटर रहेंगे उनसे। और साथ में आप लोग को प्रोवाइड रहेगा एक स्टडी प्लानर, जिसके थ्रू आप लोग अपनी बेहतरीन प्रिपरेशन घर बैठे कर सकते हो, और बाकी प्लस के बेनिफिट्स भी इसमें आप लोग को मिलते हैं। इसी तरीके से आप लोग अपना सब्सक्रिप्शन प्लान कर सकते हो आइकॉनिक का भी अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। तो सिंपली अगर आप लोग को 10% का डिस्काउंट चाहिए हो प्लस या फिर आइकॉनिक के सब्सक्रिप्शन के लिए, तो आप लोग मेरा कोड आरोग्य ज़की यूज कर सकते हो। या फिर अगर आप लोग किसी भी फ्री क्लासेस में या अनअकैडमी के किसी भी इवेंट में अगर आप लोग ज्वाइन होना चाहते हो, जो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, बट वहां पे भी एक इनविटेशन कोड मांगता है, तो आप लोग वहां पे आरोग्य ज़की यूज कर सकते हो। तो अनअकैडमी के एप्लीकेशन की लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। बहुत सारे बेनिफिट्स है, जरूर एक बार इसको डाउनलोड करके अपनी टॉप नॉच प्रिपरेशन को बूस्ट अप करने की कोशिश करें। सो, इसी तरीके से कंटेंट मैं आप लोग के लिए डिलीवर करता रहता हूं इस चैनल पे, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसी तरीके का मजेदार कंटेंट रेगुलरली मैं आप लोग के लिए लाता रहता हूं। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।